सूपरबात बच्छों बीटा हचा है आप सब लोग स drill रहे हैं और अच्छे से अपना ध्यान रख रहे हैं मैं Jon Pink आपको grammar भीशती थी और अब मैं आपको literature के chapters भीशती हूं हम लोग revision कर रहे हैं chapters की through tutorials तो बेटा आज हम जो chapter revise करने जा रहे हैं वो है इद मुबारक पाठ का नाम है इद मुबारक इद त्योहार है जो देश भर में मनाया जाता है लोग बहुत ही उत्सा के साथ इस त्योहार को मनाते हैं जैसे हम दिपावली का त्योहार या गुरपूरव मनाते हैं होली लोडी ये त्योहार मनाते हैं ऐसे ही इद का त्योहार भी मनाया जाता है और हमारी पुस्तक में ये पाठ दिया गया है हम इसे पढ़ेंगे अपनी कि इताबे मेरे साथ निकाल लीजिए पेज नमबर 68 पर दिया है पाठ एद मुबारक मेरे साथ साथ रीड कीजिएगा ओके और ध्यान से समझे एद मुबारक पाठ नौ देखो येलो उसमें लिखा है कलर में आज एद है इसका क्या मतलब है कि एद का दिन है और उस दिन का सीन किया हुआ है कि किस तरह से एद मनाई जाती है आज एद है कल रात एद का चांद दिखाई दे गया रमजान का महीना फूरा हो गया अभी तक रोजे रखे जा रहे थे जैसे लो ब्लत रखते हैं वैसे ही रोजे होते हैं जो कि रमजान के महीमे में रखे जाते हैं जैसे ही पेश इमाम साहब ने चांद दिखाई देने की घोशना की चारों और खुशियां चा गई वैसे इद की तैयारियां कई दिनों से चल रही थी जैसे हम दिपावली का तेवहार मनाते हैं तो कई दिन पहले ही दिवाली की सफाईयां शुरू कर देते हैं पूजा का सामानिक अठा करने लगते हैं नए कपड़े करेदने लगते हैं और कई दिन पहले ही एक दूसरे को उपहार देने लगते हैं तौफे देते हैं न ऐसे ही इद की तैयारे भी कई दिन पहले ये शुरू हो जाती है इद के मौके पर घर के सभी लोगों ने नए कपड़े सिलवाए है करीम ने नया कुर्ता पहन रखा है सल्मा ने भी नया घागरा पहना हुआ है उसके गले में लाल रंग की चुन्नी भी डाली हुई है बच्चे एक दोसरे को अपने कपड़े दिखाकर खुश हो रहे है बच्चे क्या दिखाकर खुश हो रहे है नय-नय कपड़े आपको भी कपड़ों का शौक है न कि कोई भी फेस्टिवल हो और कोई भी ओकेजन हो तो आपने कपड़े पहने ली हुई है आज घर में मीठी सेवईया पक रही है बिटा सेवईया के स्पेलिंग्स देखो कुछ बच्चों ने कॉपी में सेवईया के स्पेलिंग्स गला दिके थो ऐसे लिखे जाएंगे सेवईया और आ की मात्रा के उपर चंदर मिंदू सेवईया आज घर में मीठी सेवईया पक रही है इद गाह जाने से पहले सभी को खाने के लिए सेवईया मिलेंगी और बच्चों को क्या मिलेगा बच्चों को इदी मिलेगी इदी में बच्चों को रुपए मिलते हैं जिसे लेकर बच्चे बहुत खुश होते हैं और मेला देखने जाते हैं बच्चों को आज इदी भी मिली हैं अब लोग इदगाह जाने के लिए घर से निकल रहे हैं वहां मेला भी लगा हुआ है बच्चे मेले में जाने के लिए मचल रहे हैं मचल रहे हैं मतलब बहुत शोर मचा रहे हैं कि हमें मेले में जाना है मेले में जाना है खुश हो रहे हैं एकसाइटिड हैं बहुत उत्सुक हैं उत्सुक एकसाइटिड उत्सुक हैं बच्चे मेले में जाना चाहते हैं लोग इदगाह आ गया वहाँ सभी लोग पहुँच चुके हैं अब लोग जब इदगाह पहुँच जाते हैं तो वहाँ अप्रेयर करते हैं नमाज पढ़ते हैं तो नमाज पढ़ने का क्या प्रोसेस है ये बताया है नमाज पढ़ने के लिए सभी लोग पंक्ती में खड़े हूँ जाते हैं पंक्ती मतलब लाइन नमाज पढ़ते समय वे एक साथ जुकते हैं वे घुटनों के बल बैठकर अपने हाथ उपर उठा कर खुदा से दुआ मांगते हैं दुआ मांगना मतलब मननत मांगना विश मांगना नमाज पूरी हुई अब लोग एक दूसरे के गले लग रहे हैं वे एद की बधाई देते हुए कहते हैं इद मुबाहरक नेक्स पेज इद गाह के बाहर मेला लगा हुआ है आप लोगोंने भी मेला देखा होगा ना कभी ना कभी देखा होगा मेला क्या-क्या चीज़ें होती हैं मेले में जूले लगे होते हैं खाने पीने की दुकाने होती हैं और खिलोने लगे होते हैं है ना बहुत तरह-तरह की चीज़ें लगे होती हैं सजावटी समान होता है बच्चों के लिए बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर मिलती हैं तो ऐसे ही यहां भी मेले के बारे में बताया है कि ईदगाह के बाहर मेला लगा हुआ है मेले में तरह-तरह की चीज़ों की दुकाने सजे हैं बच्चों को रंग भी रंगे की लौने अपनी और खींच रहे हैं बच्चों को रंग भी रंगे की लौने ने एक माला खरीदी है, फोटो में देखो, करीम के हाथ में एक भालू पकड़ा हुआ है, और सल्मा के गले में माला पहनी हुई है ना, माला पहन कर वहें इतना रही है, इतना रही है, मतलब बहुत ही खुश हो रही है, करीम के और साथी एहमद, रजा और सुहेल मिठाईयां खरीद रहे हैं सभी लोट कर घर आ गए सल्मा की अम्मी ने सभी को खाने के लिए मिठाई दी सभी बड़े चाओ से मिठाई खा रहे हैं चाओ मतलब शौक बहुत ही खुश होकर खुशी खुशी सब लोग मिठाई खा रहे हैं इद आपसी प्रेम और एकता का त्योहार है हमें इसे आपस में मिल जूल कर मनाना चाहिए कोई भी त्योहार हो हमें आपस में मिल जूल कर हर त्योहार को मनाना चाहिए आपसी प्यार बढ़ता है भाई चारा बढ़ता है है ना चीक है यह बटा आमने पाठ बढ़ा I hope कि आपको पाठ एक बार फिर से समझ में आया और साथ साथ में रीडिंग जरूर करना कोश्चन एक बार डिसकेश करते हैं बैक एक्सरसाइज के रोजे कब रखे जाते हैं रोजे रमजान के महीने में रखे जाते हैं रमजान, रमजान के महीने में रखे जाते हैं सल्मा ने क्या पहना है? सल्मा ने घाघरा पहना है बेटा जब आप घाघरा लिखेंगे तो ध्यान रखेंगे घर लिखना है घर नहीं लिखना, घाघरा नहीं है घाघरा, घाघरा पहना है इद के अफसर पर क्या चीज बनती है इद के अफसर पर मीठी से वय्या बनती है ओके इद से पहले कौन सा महीना चल रहा था इद से पहले रमजान का महीना चल रहा था चांद दिखाई देने की गोशना किसने की किसने बताया कि चांद निकल आया है इमाम साहब ने चांद दिखाई देने की खोशना इमाम साहब ने की इद की अफसर पर बच्चे खुश क्यों होते हैं क्यों खुश होते हैं बच्चे इद की अफसर पर क्योंकि उन्हें नए नए कपड़े मिलते हैं और इदी भी मिलती है इद गाह में लोग किस प्रकार नमास पढ़ते हैं जो हमने प्रोसेस पढ़ा कि पहले वो एक लाइन में एक पंक्ती में खड़े होते हैं फिर सब एक साथ जुकते हैं घुटनों के बल बैठते हैं ठीक है एक साथ सब लोग जुकते हैं और फिर हाथ उपर उठा कर खुदा स से दुआ मांगते हैं इद कैसा त्योहार है इद आपसी प्रेम और भाई चारे का त्योहार है यानि कि सब लोग इस त्योहार को मिल जुल कर मनाते हैं सल्मा के गले में किस रंग की चुन्नी है लाल हरी काली या सफेद लाल रंग की से वईया कैसी होती है मीठी फीकी नमकीन या कड़वी मीठी करीम ने कौन सा खिलोना करीदा शेर घोडा भालू या कुत्ता भालू माला किसने खरीदी सल्माने विमलाने कमलाने या अमलाने सल्माने ओके क्लियर नेक्स्ट अब देखो नीचे देखो उल्टे अर्थों वाले शब्द आपने ये पढ़ा था ना पहले भी विलूम शब्द पढ़े हैं हमने है ना इसमें देखो कुछ विलूम शब्द दिये हैं और उधर दूसरे शब्द दिये हैं हमने उनको मैच करना है ओके राइट वाले विलूम शब्द के साथ मैचिंग करना है उसको इधर लिखे हैं रात मीठी नए और खरीदी ठीक है इधर आप्शन लिखे है पुराने बेची दिन और फीकी अब विलूम शब्द है मतलब उल्टे शब्द तो कौन जी होंगे रात दिन मीठी फीकी नए पुराने खरीदी बेची ओके यह विलूम शब्द है बेटा तो यह बेटा हमारा पार्ट है एद मुबारक आप लोग इस पार्ट को बहुत ही ध्यान से पढ़ेंगे समझेंगे, questions बहुत ध्यान से करेंगे और बेटा जब आप question answers करते हैं तो one word answer नहीं लिखना पूरा answer लिखेगा और spellings बहुत अच्छे से लिखेगा क्योंकि जब हम spelling errors करते हैं तो marks करते हैं इसलिए बेटा return प्राक्टिस करना लिख लिख कर question answers की प्राक्टिस करना थैंक्यू बेटा